Hello students, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में हम लोग Hcf LCM से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और ये एसएससी CHSL या एसएससी cgl किसी भी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, the smallest square number divisible by 10, 16 and 24 is. मतलब वो नंबर बताइए जो सबसे स्मॉलेस्ट स्क्वायर नंबर हो और डिविजिबल बाई हो 10 से, 16 से और 24, माने इन तीनों से डिविजिबल होना चाहिए, इनसे में से कोई एक नंबर। इसका सॉल्यूशन कैसा होगा? सबसे पहले तो इसका एलसीएम निकाल लेते हैं हम लोग, 10, 16, 24, इसका एलसीएम निकाल लेते हैं। तो अब हम लोग 10, 16 और 24 का एलसीएम लेंगे, जो कि 10, 16 इस तरह से है। तो इसका एज यूजुअल जैसे एलसीएम लिया जाता है, टू फोर जा टू सिक्स जा ये हो गया, अब टू से और भी ये जाएगा, इतना हो गया। तो देयरफॉर हम लोग का फाइनली जो एलसीएम है वो कितना आएगा, टू का होल स्क्वायर मल्टीप्लाई टू का वन टू थ्री फोर, चार टू टू है, three multiply five equals to three, हाँ, तीन हज़ार छः सौ, ठीक है, जो कि सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है और साथ ही साथ ये एक स्क्वायर भी है, ठीक है, और साथ ही साथ ये 10, 16 और 24 इन तीनों से डिविजिबल है। तो हम लोग का ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 4 जो हम लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि if a student of a class can be grouped exactly into 6, 8 और 10, then the minimum number of student in the class must be. मतलब एक क्लास है उसमें 6, 8 और 10 इन सभी के ग्रुप में एक स्टूडेंट का दल बना हुआ है, ठीक है। तो इसमें मिनिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को निकालना है एक क्लास में। तो क्या करेंगे, एज यूजुअल मिनिमम नंबर बोल रहा है ना, तो मिनिमम नंबर मतलब कि एलसीएम निकालना है। तो required number of students equals to क्या होगा, जो भी एलसीएम आएगा, एलसीएम ऑफ 6, 8, 10 जो भी आएगा वो हम लोग का हो जाएगा आंसर। 6, 8, 10 का एलसीएम लेते हैं, therefore LCM equals to 2 multiply 3 multiply 4 multiply 5 equals to 120, यानी कि ऑप्शन नंबर 2 जो हम लोग का करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। यहाँ पे वो लिस्ट नंबर निकालना है जो, जो कि 4, 6, 8, 9 इन सभी से डिवाइड होने पर जीरो रिमाइंडर छोड़ता है हर एक केस में, okay. And when divided by 13 leaves the remainder 7, और जब इसको 13 से, उसी लिस्ट नंबर को 13 से डिवाइड करता है तो हम लोग का रिमाइंडर कितना देता है, 7। तो ये इनमें से कौन सा वो लिस्ट नंबर है। तो सबसे पहले क्या करें, इसमें भी सेम, अ, एलसीएम ऑफ 4, 6, 8, 9 निकालना है। 4, 6, 8, 9 का एलसीएम निकाल लेंगे। नेक्स्ट इज 3 नो नो नेक्स्ट नेक्स्ट में भी हम लोग टू से करेंगे, थ्री टू नाइन, फिर इसको थ्री से ले जाते हैं, ये हो गया। देयरफॉर एलसीएम क्या आ जाएगा हम लोग का, LCM equals to two multiply two multiply three multiply two multiply three is equal to what, seventy two. तो अभी भी इसका फाइनल आंसर नहीं आएगा, वो लिस्ट नंबर हम लोग का नहीं आया, अभी सिर्फ एलसीएम आया है। अब क्या करेंगे, देयरफॉर जो रिक्वायर्ड नंबर हम लोग का होगा, ओके, इक्वल्स टू सेवन। क्यों यहाँ पे रिक्वायर्ड नंबर सेवन नहीं, सॉरी सॉरी सेवेंटी टू, क्योंकि ये जो सेवेंटी टू है ये पूरी तरह से किससे डिविजिबल हो जाता है, फोर से, सिक्स से, एट से और नाइन से, ठीक है। और जब हम इसको थर्टीन से डिवाइड करते हैं, चलिए देखते हैं, इसको हम सेवेंटी टू को एक बार हम नाइन से डिवाइड करके देखते हैं, तो नाइन एट से सेवेंटी टू, ओके, ये उसी तरह सेवेंटी टू जो है वो एट से भी चला जाएगा, फोर से भी, सिक्स से भी जाएगा और फोर से भी। लेकिन अगर हम जब इसको थर्टीन से करने जाते हैं तो यहाँ पे ये फाइव से सिक्सटी फाइव एक रिमाइंडर सेवन को लीव करता है, ठीक है। तो ये पूरा सेटिस्फाइड है कि सेवेंटी टू जो है वो सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है जो कि इन सभी से डिवाइड होता है और थर्टीन से डिवाइड होने के बाद सेवन का रिमाइंडर रखता है। तो seventy C option two is our correct answer. Next question में चलते हैं हम लोग। वो स्मॉलेस्ट नंबर हम लोग को फाइंड आउट करना है जो divided by twelve sixteen leave the remainder five and nine, जिसको अगर हम लोग ट्वेल्व या सिक्सटीन से डिवाइड करते हैं तो फाइव एंड नाइन दोनों का दोनों जो है रिमाइंडर लीव करेगा। तो सॉल्यूशन कैसे होगा, डिविजर माइनस रिमाइंडर, ओके, ये एक प्रोसेस है जिससे हम लोग इजीली इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। और अगर आपको इसको डिस्क्रिप्शन में चेक करना है तो आप मेरे पहले वाले वीडियो में देख लेना, क्योंकि हम उसको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिए हैं। ओके, तो डिवीजर माइनस रिमाइंडर करना है, डिवीजर माइनस रिमाइंडर का प्रोसेस यहाँ पे चल रहा है। तो ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व जो कि हम लोग का डिवीज़र है माइनस फाइव जो कि हम लोग का रिमाइंडर है, तो इक्वल्स टू सेवन हो रहा है। फिर क्या, फिर सिक्सटीन एज यूजुअल नाइन आ गया, फिर सेवन, यानी कि ये जो इन दोनों को माइनस करके दोनों नंबर जो है सेम मिला, यानी कि समझ में आ गया कि रिक्वायर्ड नंबर हम लोग का क्या आने वाला है। Required number equals to LCM of twelve and sixteen, twelve and sixteen का एलसीएम निकालेंगे और जितना भी नंबर आएगा इसको एलसीएम करके उसको सेवन से माइनस कर देना है, ठीक है, डन। तो LCM of twelve and sixteen करने से कितना आएगा, टू सिक्स जा टू एट जा टू थ्री जा टू फोर जा। Okay, therefore LCM equals to two multiply two multiply three multiply four equals to forty eight. Done. तो यहाँ पे फोर्टी एट लिखेंगे, यहाँ पे माइनस सेवन लिखेंगे is equal to forty one. तो देयरफॉर हम लोग का ऑप्शन नंबर टू जो है वो करेक्ट आंसर है। फोर्टी वन यहाँ पे हम लोग का करेक्ट आंसर है, ओके, बट इसको चेक हम लोग कैसे करेंगे कि ये करेक्ट है या नहीं। तो सबसे पहले ट्वेल्व दिया है, ट्वेल्व से अगर हम लोग फोर्टी वन को डिवाइड करते हैं तो थर्टी सिक्स टाइम में जाता है और ये फाइव रिमाइंडर, यानी कि सेटिस्फाई कर रहा है, ओके।
यहाँ पे रिमाइंडर है, देखो ट्वेल्व से जब बोल रहा है डिवाइड करने के लिए तो बोल रहा है कि रिमाइंडर फाइव होना चाहिए, ओके, उस नंबर को डिवाइड कर। तो ये नंबर हम लोग का ये है, इसको हम ट्वेल्व से कर रहे हैं डिवाइड तो रिमाइंडर जो है फाइव आ रहा है, यानी कि हम लोग का करेक्ट जा रहा है। अब सिक्सटीन से भी चेक कर लेते हैं, तो सिक्सटीन से भी नाइन रिमाइंडर हम लोग का आ जा रहा है। तो इसका मतलब ये जो फोर्टी वन जो नंबर है ये करेक्ट नंबर है बिल्कुल। अगर इसको डिस्क्रिप्शन ना बल्कि शॉर्ट ट्रिक से अगर हम लोग करना चाहें तो हो सकता है शॉर्ट ट्रिक से पॉसिबल, ऑप्शन देखकर, ऑप्शन देखकर ही हम लोग टिक कर देंगे। तो इन सभी में से देखेंगे, सबसे पहले फिफ्टी फाइव को देखते हैं। फिफ्टी फाइव को अगर हम लोग ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो बारह पैंतालीस, फोर्टी एट, रिमाइंडर क्या आ रहा है सेवन। तो ये तो हम लोग का फिफ्टी फाइव ऑप्शन तो होगा नहीं एकदम, ये इसको काट देते हैं क्योंकि इस रिमाइंडर बोल रहा है फाइव आना चाहिए जब हम ट्वेल्व से डिवाइड करें तब, तो ट्वेल्व से डिवाइड करें सेवन आ रहा है। तो अब चलते हैं ऑप्शन नंबर टू पे। तो फोर्टी वन को अगर हम लोग ट्वेल्व से डिवाइड करते हैं तो एज यूजुअल हम लोग का रिमाइंडर जो है फाइव आ जाता है, यानी कि हम लोग सही है। जो नंबर फोर्टी वन है वो तो हम लोग का पहला कंडीशन सेटिस्फाई कर दिया कि ट्वेल्व से डिवाइड करने में फाइव रिमाइंडर, अब जो है दूसरा कंडीशन इसको सेटिस्फाई करवाना है। तो टू बार में थर्टी टू, ये हो गया नाइन रिमाइंडर, ओके। तो ये जो है फोर्टी वन जो है सिक्सटीन को भी सेटिस्फाई करा और ट्वेल्व को भी। तो इसी तरह दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई करना किसी भी नंबर से तब इसको करेक्ट करना। अगर एक तो सेटिस्फाई होता है कंडीशन तो वो गलत आंसर। जैसे ट्वेंटी नाइन से अगर हम लोग ट्वेल्व को डिवाइड करते हैं तो फाइव रिमाइंडर आता है, लेकिन अगर सिक्सटीन से ट्वेंटी नाइन को डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कुछ और ही आएगा, ठीक है। तो हम लोग इसलिए ऑप्शन नंबर टू जो है सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, वो नंबर यहाँ पे हम लोग को ढूंढना है जो डिवाइडेड बाई टेन लिख द रिमाइंडर नाइन, मतलब जब टेन से डिवाइड हो तो रिमाइंडर नाइन आएगा और जब नाइन से डिवाइड हो तो रिमाइंडर होगा एट। उसी तरह जब एट से डिवाइड हो तो रिमाइंडर होगा सेवन। तो वो नंबर हम लोग को इन सब में से कोई एक तो ढूंढना है, ओके। तो ये तो हम पहले भी एक तो क्वेश्चन में डिस्कस कर चुके हैं, फिर फिर से इसको सॉल्व करते हैं। तो डिविजर माइनस रिमाइंडर, ओके, ये एक ट्रिक है जिससे कि हम लोग का बहुत इजीली आ जाएगा आंसर। तो डिविजर से अगर रिमाइंडर को माइनस करें वन, एज यूजुअल इसको करते हैं तो वन सेटिस्फाई कंडीशन जो है ये सेटिस्फाई करा, तीनों में जो है वन आ रहा है, तो देयरफॉर रिक्वायर्ड नंबर क्या हो जाएगा, बहुत ही ईजीली निकल जाएगा। रिक्वायर्ड नंबर इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, LCM of ten nine eight, okay. जो डिविजर है उसका हम लोग एलसीएम लेते हैं, माइनस क्या कर देते हैं, ये जो कॉमन फैक्टर्स आए हैं वन, ओके। तो टेन नाइन और एट का एलसीएम होता है three sixty minus one equals to क्या होगा थ्री फिफ्टी नाइन। अब हम लोग यहाँ पे एलसीएम इसका देख ही लेते हैं, चेक कर लेते हैं कि कितना हो रहा है, nine four, therefore LCM two multiply five multiply nine multiply four equals to three hundred and sixty. तो हम लोग का करेक्ट आंसर जो है ऑप्शन नंबर थ्री है। हम यहाँ पे वन लिखे हैं डिविजर माइनस रिमाइंडर करके, क्योंकि इन तीनों कंडीशन से माइनस कर करके वन ही आ रहा है सेम नंबर, ओके, तो इसलिए वन। अगर यहाँ पे तीनों में टू आता तो यहाँ पे हम लोग टू ही लिख देते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन इज, इस क्वेश्चन में वो स्मॉलेस्ट नंबर फाइंड आउट करना है जिसको अगर हम फाइव सिक्स एट से डिवाइड करें तो रिमाइंडर थ्री होगा, ठीक है, और नाइन से वो पूरी तरह से डिविजिबल होगा। तो इसमें हम लोग ऑप्शन से ट्रिक करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले वन ट्वेंटी थ्री जो है ऑप्शन नंबर वन देखते हैं, इसको अगर हम लोग नाइन से डिवाइड करते हैं, अगर ये पूरी तरह डिविजिबल हो जाएगा तो इसको हम लोग रखेंगे। डिवाइड करते हैं नाइन से, नाइन वन ज़ा नाइन, ये हो गया थ्री थर्टी थ्री। तो देखो पूरी तरह से डिविजिबल नहीं होगा। नाइन को अगर हम थर्टी थ्री से करें तो नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, रिमाइंडर बच ही जाएगा। ओके, तो ये तो ऑप्शन नहीं होगा। नेक्स्ट चलते हैं सिक्स जीरो थ्री में, इसको भी हम लोग पहले नाइन से डिवाइड करते हैं, अगर पूरी तरह डिविजिबल होगा तो इसको रखेंगे। तो सॉरी सॉरी सिक्स जीरो थ्री, तो नाइन सिक्स ज़ा fifty four, sixty three, nine seven ज़ा सिक्सटी थ्री। ओ अच्छा, ये तो पूरी तरह डिविजिबल हो गया नाइन से। अब चेक करते हैं कि फाइव सिक्स एट से डिवाइड होकर थ्री रिमाइंडर रखता है कि नहीं। तो फाइव से अगर हम लोग करें जीरो, फाइव टू ज़ा टेन और थ्री, ओके, तो रिमाइंडर है। अब एट से सिक्स जीरो थ्री को करें, तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होना चाहिए। ओके, तो यहाँ पे भी ये थ्री रिमाइंडर आ रहा है। अब अगर हम लोग इसी को सिक्स से चेक कर लेते तो इनसे हो गया, इससे हो गया। अब सिक्स से करते तो रिमाइंडर अगर आ जाएगा उतना तो दैट्स डन। ज़ीरो ज़ीरो तो नहीं होगा यहाँ पे। अब थ्री, तो मतलब यहाँ पे सेम थ्री और थ्री तीनों का रिमाइंडर है, बट सिक्स जीरो थ्री जो है ये इन तीनों ऑप्शन में जो बचा हुआ ऑप्शन है सबसे बड़ा नहीं, मतलब बीच वाला है, तो अभी छोटा वाला बाकी है। ओके, तो ऑप्शन नंबर फोर को पहले चेक करेंगे, अगर ये भी डिविजिबल हो जाता है तो इसको ही हम लोग लेंगे, ना कि इसको, क्योंकि ये लार्जेस्ट है, बड़ा हो जाएगा। हमको क्या बोला है, स्मॉलेस्ट लेने, माने इन तीनों हम लोग सबसे स्मॉलेस्ट ये है। तो देखते हैं इसको करके, पहले हम लोग ऑप्शन नंबर थ्री में चलते हैं, सेवन ट्वेंटी थ्री में चलते हैं, क्या ये डिविजिबल है या नहीं। तो it is not divisible, nine से पूरा डिविजिबल होना चाहिए इसको, तो थ्री रिमाइंडर दे दे रहा है। ओके, तो इसको तो हम लोग लेंगे ही नहीं। ऑप्शन नंबर फोर में चलते हैं हम लोग। ऑप्शन नंबर फोर क्या है, टू फोर्टी थ्री। इसको अगर हम लोग नाइन से करते हैं तो सिक्सटी थ्री। ओके, तो ये तो पूरी तरह डिविजिबल हो नाइन से। अब फाइव सिक्स एट को देखना है कि टू फोर्टी थ्री से जा रहा है कि नहीं। तो फाइव से अगर हम लोग करें टू फोर्टी थ्री को तो थ्री रिमाइंडर आ जा रहा है। ओके डन। चलिए अब सिक्स से कर लेते हैं इसी को। सिक्स से अगर हम लोग कर ले टू फोर्टी थ्री को तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर थ्री। यहाँ पे भी रिमाइंडर थ्री आ जा रहा है हम लोग का। और अगर हम लोग एट से कर लेते हैं इसी को टू फोर्टी थ्री को तो थ्री Twenty four multiply three zero. Okay, तो तीनों केस में थ्री थ्री। यहाँ पे भी ये जो ऑप्शन नंबर टू है सिक्स जीरो टू में तीनों केस में कट जा रहा था, पूरा सेटिस्फाई हो रहा था। और ऑप्शन नंबर फोर भी जो है सारा कंडीशन जो हम लोग का सेटिस्फाई कर रहा है। ये रहा ऑप्शन नंबर फोर, ये रहा ऑप्शन नंबर टू और ये रहा थ्री जो कि कुछ नहीं है, ये रहा ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। तो ये दोनों सेटिस्फाई कर रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, स्मॉलेस्ट नंबर, राइट। तो सिक्स जीरो टू जो है वो तो बड़ा है टू फोर्टी थ्री से, तो हम लोग का करेक्ट आंसर यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि टू फोर्टी थ्री हम लोग का करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन हम लोग को वो लिस्ट नंबर फाइंड आउट करना है जो कि sixteen, eighteen, twenty, twenty five इन सबसे डिविजिबल होकर फोर रिमाइंडर बचाता है। और, और एक कंडीशन है कि अगर सेवन से हम लोग उसको डिवाइड करें तो नो रिमाइंडर, यानी कि जीरो रिमाइंडर आना चाहिए। तो सबसे पहले वही ऑप्शन से लेकर हम लोग चलते हैं, ऑप्शन से आराम से टिक कर लेंगे। इसको हम लोग अगर सेवन से डिवाइड करते हैं, अगर ये डिविजिबल हो जाता है पूरी तरह, तो इसको हम लोग रखेंगे। तो करके देखते हैं, सेवन फाइव ज़ा, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सिक्सटी फोर, सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री। तो वन रिमाइंडर आ जा रहा है, यानी कि ये तो नहीं होगा ऑप्शन नंबर वन। चलिए ऑप्शन नंबर टू की ओर चलते हैं। सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फाइव ज़ा थर्टी फाइव, सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, वन ज़ा सेवन, यानी कि थ्री यहाँ पर, तो मतलब ऑप्शन नंबर टू भी नहीं लेंगे ना, वन भी नहीं लेंगे, टू भी नहीं लेंगे। तो चलो थ्री में देखते हैं। सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, फाइव हो गया जीरो, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, सेवन वन ज़ा सेवन, तो फाइव रिमाइंडर, यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री भी नहीं होगा। तो लो जो बचा है ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि ये तो पक्का है कि ऑप्शन नंबर फोर ही होगा। तो हम लोग फोर को ही एक बार देख लेते हैं चेक करके कि क्या ये डिवाइड होता है कि नहीं। सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फाइव ज़ा थर्टी फाइव, सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, तो कितना वाला रिमाइंडर, वन और फोर, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, ठीक है। तो देखो ऑप्शन नंबर फोर जो हम लोग का पूरी तरह से डिविजिबल हो जा रहा है, कट जा रहा है, नो रिमाइंडर बच रहा है, तो इस सबको चेक करने का जरूरत ही क्या है, तो ऑप्शन नंबर फोर ही जो हम लोग का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, वो लिस्ट नंबर बताइए जो कि three five six eight ten and twelve इन सभी से डिवाइड होकर रिमाइंडर क्या बचाता है, टू, लेकिन जब वो थर्टीन से डिवाइड होगा तो पूरी तरह से डिविजिबल हो जाएगा, नो रिमाइंडर होगा, ठीक है। तो सबसे पहले जैसे पिछला वाला क्वेश्चन हम लोग किए तो वैसे करेंगे, ऑप्शन वन को लेकर चलते हैं, ये इसको थर्टीन से डिवाइड करके देखते हैं, तो ट्वेंटी सिक्स फिफ्टी टू ये हो गया, थर्टीन से पूरी तरह डिविजिबल हो जाए। अब देख रहे हैं कि थ्री से डिवाइड करके देखते हैं कि रिमाइंडर टू आता है या नहीं। तो थ्री से अगर हम थ्री हंड्रेड ट्वेल्व को करें ट्वेल्व, तो ये थ्री से जो है पूरी तरह डिविजिबल हो जा रहा है, यानी कि क्या बोल रहा था, रिमाइंडर टू आना चाहिए, यहाँ पर रिमाइंडर टू नहीं आया, यानी कि ऑप्शन नंबर वन तो होगा ही नहीं। ऑप्शन नंबर टू में देखते हैं नाइन हंड्रेड सिक्सटी टू, इसको सबसे पहले हम लोग थर्टीन से करके देखते हैं डिवाइड, अगर पूरी तरह कटा तो इसको रखेंगे ninety one fifty two seven four जा फिफ्टी टू हो गया, पूरी तरह डिविजिबल हो गया थर्टीन से, डन। तो ये तो रह, रहेगा, लेकिन इसको पहले थ्री से फाइव से सिक्स एट टेन और ट्वेल्व से करके देखते हैं सेटिस्फाई होता है कि नहीं। सर नाइन टू जा सिक्स और ये रहा हम लोग का टू, तो रिमाइंडर जो है टू आ रहा है, यानी कि ये सेटिस्फाई कर रहा है करीब से करीब। तो अब फाइव से इसको करके देखते हैं, तो फाइव से अगर हम लोग नाइन सिक्सटी टू करेंगे तो फाइव हुआ वन टाइम्स में फोर, फिर हुआ सिक्स, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, ट्वेल्व, फाइव टू ज़ा टेन, तो यहाँ पे भी टू रिमाइंडर आ रहा है, ठीक है। धीरे धीरे ये कंडीशन जो है लग रहा है कि सेटिस्फाई हो जाएगा। सिक्स से अगर हम नाइन सिक्सटी टू को करते हैं तो सिक्स वन ज़ा सिक्स, थर्टी सिक्स, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, फिर आता टू, यानी कि रिमाइंडर जो है टू आ गया है। अब कौन बचा है, एट टेन और ट्वेल्व, ये तीनों अगर सेटिस्फाई कर दे तो समझो कि ये आंसर करेक्ट हो गया है। एट से भी इसको करके देखते हैं, नाइन सिक्सटी टू को एट वन ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन और यहाँ पे टू रिमाइंडर है ना। तो नेक्स्ट क्या है, टेन, टेन से भी इसको करके देखते हैं। टेन से अगर हम लोग नाइन सिक्सटी टू को करें तो नाइन ज़ा नाइन्टी, सिक्स टू ज़ा सिक्स ज़ा सिक्सटी, तो यहाँ पे भी रिमाइंडर टू आ रहा है। लास्ट कौन बचा हुआ है, ट्वेल्व, अगर ट्वेल्व से भी हो गया तो समझो ये हम लोग का जो है करेक्ट आंसर है। ट्वेल्व से अगर हम लोग नाइन सिक्सटी टू को करें तो ट्वेल्व एट जा नाइन्टी सिक्स और यहाँ रहा टू, ठीक है। तो यानी कि सारा जो है रिमाइंडर टू ही आ रहा है, यानी कि यही कंडीशन जो हम लोग का सही है, ऑप्शन नंबर टू ही सही है। इन दोनों को हम लोग क्यों आगे नहीं बढ़ेंगे, क्योंकि इसमें बोला सबसे लीस्ट नंबर, तो इन तीनों में जो है सबसे लीस्ट नंबर कौन है, सबसे छोटा नंबर कौन है, ये। तो इन दोनों में तो आगे बढ़ना ही नहीं है, अगर ये दोनों होगा भी तो हमको आंसर यही पकड़ना होगा क्योंकि ये सबसे छोटा है, तो इसलिए हम लोग ऑप्शन नंबर टू जो है करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, लीस्ट मल्टीपल ऑफ सेवन, वो least multiple of seven find out कीजिए इन सभी चारों ऑप्शन में से, जो कि इन सभी से डिवाइड होकर सिक्स नाइन फिफ्टीन और एटीन से डिवाइड होकर रिमाइंडर जो है फोर लाता है, ठीक है। तो इसमें हम सबसे पहले ये ढूंढेंगे कि मल्टीपल्स ऑफ सेवन कौन है, ठीक है। और कैसे ढूंढेंगे, मल्टीपल्स ऑफ सेवन जो कोई भी रहेगा वो सेवन से पूरी तरह से डिवाइड जरूर होगा, यानी कि सेवन से डिवाइड होगा रिमाइंडर जीरो आएगा उसका, ठीक है। सबसे पहले ऑप्शन नंबर वन को चेक करते हैं, सेवन से सेवेंटी सिक्स, तो सेवन वन से सेवन, तो यहाँ पे तो रिमाइंडर जीरो सिक्स आ जा रहा है, ठीक है, तो ये तो होगा ही नहीं। ऑप्शन टू देखते हैं नाइन्टी फोर, सेवन वन जा सेवन, ट्वेंटी फोर, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, इसमें देखो रिमाइंडर थ्री आ जाए, ये भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर थ्री चेक करते हैं, वन एट्टी फोर, सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टी फोर, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, यानी कि टू रिमाइंडर ये भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर फोर में चलते हैं, six, three six four seven से सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फोर्टीन और सेवन टू जा फोर्टीन, मतलब ये जो है पूरी तरह डिवाइड हो रहा है। तो ऑप्शन नंबर पूरी तरह से समझ में आ रहा है, ऑप्शन नंबर फोर ही हम लोग का करेक्ट आंसर हो, क्योंकि बोला है यहाँ पे लिस्ट मल्टीपल जो होना चाहिए सेवन का होना चाहिए, तो ये जो मल्टीपल है सेवन का, क्यों हम इसको डिवाइड करके ही चेक किए, क्योंकि जो कोई भी नंबर सेवन का मल्टीपल होगा वो सेवन से पूरी तरह डिवाइड जरूर होगा और उसका रिमाइंडर जो है सेवन से डिवाइड करने के बाद जीरो आएगा। तो ये तो ये वाला लाइन पढ़ना ही नहीं था ना, बस फर्स्ट लाइन पढ़ के सेवन का मल्टीपल कौन है उसी से आगे हम लोग का आंसर है कि नहीं। इस क्वेश्चन में हम लोग को लार्जेस्ट नंबर फाइंड आउट करना है ऑफ फाइव डिजिट, वो लार्जेस्ट नंबर जो फाइव डिजिट का हो, ओके। और जब उसको हम लोग डिवाइड करते हैं सिक्सटीन, ट्वेंटी फोर, थर्टी और थर्टी सिक्स से, तो रिमाइंडर कितना बचना चाहिए, टेन इन ईच केस, हर एक केस में, ठीक है। तो इन सब में से वो कौन सा नंबर होगा, तो सबसे पहले क्या करेंगे, एलसीएम निकाल लेंगे, किसका, sixteen, twenty four, thirty and thirty six का एलसीएम निकाल लेते हैं। एलसीएम निकालने पर क्या होगा, टू एट जा ट्वेल्व, फिफ्टीन, एटीन, है ना, कटते जा रहा है, टू से फिर करेंगे इसको सिक्स जा फिफ्टीन, नाइन, फिर इसको टू से करते हैं फिफ्टीन, नाइन, अब ये कितना से जाएगा, थ्री के टेबल से जा रहा है ये, ओके। तो फाइनली जो हम लोग का एलसीएम है वो क्या हो गया, two multiply two multiply two multiply three multiply two multiply five multiply three equals to what, इसको कैलकुलेट करने पे कितना आएगा, सेवन हंड्रेड ट्वेंटी, ठीक है। अब हम लोग एक बात जानते हैं कि लार्जेस्ट नंबर ऑफ फाइव डिजिट क्या होता है, largest number of five digits क्या होता है, one two three four five, five पाँच, फाइव नाइन होता है, ठीक है, पाँच टू नाइन। तो अब क्या करें हम लोग, जो यहाँ पे हम लोग एलसीएम आया है सेवन हंड्रेड ट्वेंटी, उसको हम लोग फाइव नाइन से डिवाइड करते हैं। तो जब हम लोग इसको डिवाइड करेंगे तो हम लोग का देखना रिमाइंडर जो आएगा वो होगा सिक्स थर्टी नाइन, ठीक है, डिवाइड करने के बाद आफ्टर डिवाइडिंग। तो अब देयरफॉर जो हम लोग का रिक्वायर्ड आंसर है यानी कि largest five digit number, five digit number वो क्या हो जाएगा, जो हम लोग पाँच टू नाइन रखे हैं उसमें से हम लोग रिमाइंडर को माइनस कर देंगे। तो फाइनली जो इसको माइनस करने पे कितना आएगा, थ्री सिक्स जीरो, ठीक है। लेकिन अभी भी इसका आंसर नहीं आया है, ये सिर्फ लार्जेस्ट फाइव डिजिट आया है, अभी तक सेटिस्फाई नहीं हुआ है कि इसका रिमाइंडर जो है टेन होगा। तो देयरफॉर रिक्वायर्ड नंबर क्या होगा, Required number what will be the our answer, कि जो नंबर आया है 99360, इसमें हम लोग 10 को ऐड कर दे रहे हैं, nine nine three six, sorry seven zero. Okay, तो हम लोग का कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर 2 जो है, ऑप्शन नंबर 2 हम लोग का यहाँ पे करेक्ट आंसर है, है ना। लार्जेस्ट 5 डिजिट नंबर निकल गया। अगर आप लोगों को मेरे मैथ्स का LCM HCF का कंटेंट अच्छा लगा हो तो इसको, इस वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना। और मैंने इसका प्रीवियस वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, उसको जरूर से जरूर देख लेना।